नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। अरविंद केजरीवाल की बेहिसाब मुसीबतें बढ़ने जा रही हैं और ऐसा लग रहा है कि अब एनआईए भी पूरी जांच में शामिल कभी भी की जा सकती है। और ये जो मुसीबतों का पहाड़ उनके सामने है या उनके सिर पर है, ये जो कभी-कभी अति महत्वाकांक्षाएं होती हैं और उन अति महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति के लिए तमाम गलत रास्ते आदमी अख्तियार करने के लिए कोशिश करता है, साजिशें रचता है, उसे संभवतः उस समय इसका एहसास भी नहीं होता है कि ये चीज़ें छिपती नहीं हैं जो वो गलतियां कर चुके हैं। और जो नई मुसीबत है, एक मुसीबत तो ये है कि जो खालिस्तानी हैं उनसे इन्होंने 133 करोड़ रुपए का डोनेशन लिया था और ये इनकी अमेरिकी यात्रा के दौरान 2014 में इनको दिया गया था। इसका डिटेल है और डिटेल किसी और ने नहीं दिया है इस बार। जो ये खालिस्तानी मूवमेंट के इस समय सरगना हैं, एसएफजे के जो प्रमुख हैं गुरवंत पंत सिंह पन्नू, जिसकी आए दिन हरकतें हमें अमेरिका में भी, कनाडा में भी, यूके में भी, यूएस में भी, हर जगह और ऑस्ट्रेलिया में भी इनके जो अलग-अलग फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनकी जो हरकतें हमें भारतीय उच्चाय-, उच्चायोग पर, दूतावासों पर और जो हमारे धर्म स्थल हैं उन पर दिखाई देती है, ये पन्नू ने खुलासा किया है।
और पन्नू ने अरविंद केजरीवाल पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया है। उनका कहना यह है कि जब ये अमेरिका की यात्रा पर आए थे, उस समय इनसे बातचीत हुई थी, इनसे मुलाकात हुई थी, इन्होंने ये वादा किया था कि वो पाँच घंटे के भीतर आतंकवादी देवेंद्र सिंह भुल्लर को रिहा करा देंगे। और इस दिशा में अरविंद केजरीवाल ने कुछ गंभीर स्टेप उठाए थे, इसके भी सबूत हैं। जो इस तरह के कैदियों की रिहाई के लिए बोर्ड बना हुआ है दिल्ली एनसीटी में, आप जानते हैं उस बोर्ड के प्रमुख कौन बनाए गए थे? सत्येंद्र जैन, जो इस समय खुद तिहाड़ में है। और इस बोर्ड की कुल मिलाकर के सात बैठकें हुई। सातवीं बैठक में क्या नतीजा निकला ये तो अभी तक पता नहीं चला है, क्योंकि जब वो बैठक हुई थी तो सत्येंद्र जैन उसके तुरंत बाद जो है वहाँ पहुँच गए थे तिहाड़, तो उसका कोई परिणाम सामने नहीं आया। लेकिन जो छह बैठकें हुई थी उनमें भुल्लर की रिहाई की बार बार बात रखी गई और उसको डिनाई कर दिया गया। यानी अमेरिका में जो खालिस्तानियों को ये वादा करके आए थे उसकी प्रतिपूर्ति के लिए अरविंद केजरीवाल के नेतृत्व में सरकार की देखरेख में जो बोर्ड गठित हुआ उसके चेयरमैन सत्येंद्र जैन बनाए गए थे। यह पूरा मामला क्या है, मैं आपको इसका खुलासा करता हूं। आपको याद होगा, वैसे बहुत सारे लोगों को याद होगा, आ, ये घटना घटी थी एक्चुअल में कांग्रेस का जो यूथ कांग्रेस का मुख्यालय है रायसीना रोड दिल्ली में, वहां पर एक बस में ब्लास्ट हुआ था। नौ लोगों की तो ऑन द स्पॉट ही डेथ हो गई थी और इसके अलावा कई घायल हो गए थे। और उसी घटना में बिट्टा भी घायल हुए थे, मनजिंदर सिंह बिट्टा।
मनजिंदर सिंह बिट्टा जिसमें घायल हुए थे, उस घटना का आरोपी जर्मनी में छिपा बैठा था, देवेंद्र सिंह भुल्लर। वहाँ से उसे निर्वासित करा करके दिल्ली लाया गया, उस पर मुकदमा चला, उसको फांसी की सज़ा दी गई, बाद में वो आजीवन कारावास में बदली गई। और स्थितियाँ परिस्थितियाँ ऐसी हुई कि ये बाद में ये हुआ कि साहब मानसिक रूप से या मानसिक अवसाद से ग्रस्त है, इसको अस्पताल में भर्ती करा दिया जाए। तकनीकी तौर पर ये अमृतसर की सेंट्रल जेल में भर इस समय सजा काट रहा है, लेकिन इसको बाद में इनके परिजनों की याचिका पर एक अस्पताल में भर्ती कर दिया गया, मनोचिकित्सक अस्पताल में भर्ती कर दिया गया, लेकिन रिहाई नहीं हो पाई। और ये कुल मिलाकर के 24 साल 9 महीने दिन की सजा काट चुका है। 24 साल 9 महीने की सजा काट चुका, उन्नीस सौ पचानवे में ये गिरफ्तार कर लिया गया था। तो साहब जो खालिस्तानी हैं वो इस बात को बर्दाश्त क्यों करेंगे कि साहब हमारे दिए गए डोनेशन से अरविंद केजरीवाल ने पंजाब में सरकार भी बना ली, वहाँ इनका मुख्यमंत्री भी है। और ये खुद पन्नू ने कहा है कि आज तो नौबत ये आ गई है, अब वो किसके दबाव में ऐसा हो रहा है? क्या केंद्र सरकार का ऊपर से डंडा था कि भगवंत मान जो है बिना चूं चपाट किए अमृतपाल को गिरफ्तार कराने के लिए बाध्य हुए? अमृतपाल भी तो इन खालिस्तानियों का ही मोहरा था, जो अब असम की डिब्रूगढ़ जेल में जो है सजा काट रहा है, या अभी ट्रायल शुरू होंगे उसके, गिरफ्तारी तो उसकी हो चुकी, वहाँ उसको रखा गया है। दूसरे मामले हैं जिनको लेकर के अरविंद केजरीवाल की जो नीतियां हैं, जो बयान हैं, खालिस्तान समर्थकों के यहाँ ये चुनाव प्रचार के दौरान रुके थे जब पिछली विधानसभा के चुनाव हुए थे, इस विधानसभा चुनाव के नहीं, पिछली विधानसभा चुनाव के।
तब ये आरोप लगे थे इन पर कि लंदन बेस एक खालिस्तानी का जो मोहाली में घर है, वहाँ पर अरविंद केजरीवाल नाइट स्टे किया करते थे और ये आरोप किसी और ने नहीं लगाया था। इनके ही एक करीबी साथी रह चुके कुमार विश्वास ने लगाया था। और अब ये नया आरोप, मैं आपको वो पन्नू का जो एक वीडियो चल रहा है, वीडियो जारी किया है पन्नू ने, और ये कहा है कि साहब अरविंद केजरीवाल खुद को ईमानदार हिंदू कहते हैं, लेकिन वो बेईमान हिंदू है। जब 2014 में उनके पास सत्ता नहीं थी तब उन्होंने अमेरिका आकर न्यूयॉर्क में खालिस्तानियों से वादा किया था कि अगर उनकी सरकार बनी तो देवेंद्र पाल सिंह भुल्लर को पाँच घंटे के भीतर छोड़ दिया जाएगा। यानी उस बम ब्लास्ट के आरोपी को अरविंद केजरीवाल पाँच घंटे में छोड़ने की बात कर रहे थे, जिस ब्लास्ट में मनजिंदर सिंह बिट्टा भी घायल हुए थे, जिसमें और ये माना गया था कि ये बिट्टा की जान ले, लेने के लिए ही हमला कराया गया था। और जो बस वहाँ से गुजर रही थी उसमें भी वो भी चपेट में आ गई थी, नौ यात्री मर गए थे और बीस पच्चीस आदमी जो है उसमें घायल हो गई थे हो गए थे। पन्नू ने केजरीवाल पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया। पन्नू ने कहा कि भुल्लर को तो नहीं छोड़ा गया, लेकिन खालिस्तानियों की बात करने वालों को पंजाब में अब भगवंत मान सरकार भी रोक रही है। और पन्नू ने यह भी कहा है इस वक्तव्य में कि भगवंत मान और केजरीवाल ने आम आदमी पार्टी के लिए खालिस्तानियों से मोटी रकम ली। 2014 और 22 के बीच में खालिस्तानियों ने आम आदमी पार्टी सरकार बनाने के लिए 16 मिलियन डॉलर यानी 133 करोड़ रुपए की मदद की है। और उसका यह भी कहना है कि पंजाब में खालिस्तानियों के खिलाफ झूठे मुकदमे, पुलिस एनकाउंटर, सीएम अरविंद केजरीवाल के दिशा निर्देश पर भगवंत मान करवा रहे हैं। पन्नू ने केजरीवाल से हिसाब किताब करने की धमकी भी दे डाली है और खालिस्तानी जो अमृतपाल है उसके बारे में भी उसने अनाप शनाप बातें की हैं, मतलब उसको लेकर के कि जिस तरीके से उसको गिरफ्तार करके डिब्रूगढ़ भेजा गया। ये उन्नीस सौ तिरानवे की घटना है जो मैं बता रहा हूँ। कांग्रेस मुख्यालय के सामने, यूथ कांग्रेस मुख्यालय के सामने कार में बम लगा करके धमाका किया गया था और इसमें बिट्टा और दूसरे लोग घायल हो गए थे, कुछ मारे गए थे। बहरहाल ये जो अरविंद केजरीवाल और खालिस्तानियों के बीच नेक्सस साबित हुआ है, मिली भगत खालिस्तानियों की मदद लेना सत्ता हासिल करने के लिए, ये बेहद संगीन मामला है। और अरविंद केजरीवाल अभी तो भ्रष्टाचार के मामले में अंदर हैं, लेकिन जब ये केस एनआईए को सौंपा जाएगा और जिसकी बहुत बड़ी संभावनाएं हैं, तो उसके बाद आप जरा अंदाजा लगाइए कि इनकी मुसीबतें बेहिसाब बढ़ने जा रही हैं। और एक और मामला आपको याद होगा, जब इनको गिरफ्तार किया गया उसके अगले दिन जो आपकी ईडी है उसके अधिकारियों ने जो प्रेस नोट जारी किया था उसमें ये जानकारी दी गई थी कि साहब इनके घर से 150 पन्ने के दस्तावेज बरामद हुए हैं। क्या थे वो? ये एक्चुअल में ईडी के दो अधिकारियों, एक तो कपिल राज जो स्पेशल, जो एडिशनल डायरेक्टर हैं, और स्पेशल डायरेक्टर सत्यव्रत, उनकी जासूसी करा रहे थे। और जासूसी में क्या करा रहे थे? इनकी संपत्ति कितनी है, इनकी ज़मीन जायदाद कितनी है, इनके आ, कुल मिलाकर के जो सर्विस के कारनामे हैं वो क्या हैं, और कुछ दूसरी चीज़ों की जानकारी निकलवा रहे थे। तो ईडी का कहना ये है कि ये पूरी तरीके से गैर कानूनी कृत्य है और एक तरीके से तरीके से ये देश के खिलाफ भी एक तरीके से कृत्य है। यानी राजद्रोह का मामला भी, राष्ट्रद्रोह का मामला भी इसमें बन सकता है। अगर वो नहीं बना तो जो सरकारी अधिकारी हैं उनके कामकाज की निगरानी रखने का गैर कानूनी कृत्य के तहत इनके खिलाफ बहुत सख्त कार्रवाई की जा सकती है। ये दोनों मामले ऐसे हैं जो अरविंद केजरीवाल पर बहुत भारी पड़ने वाले हैं। और वो तो आपको ध्यान होगा ही, वो भी एक अलग केस चल रहा है जिसमें इन्होंने फीडबैक यूनिट के नाम पर एक पूरा जासूसी तंत्र ही खड़ा कर दिया था।
वो भी गैरकानूनी तरीके से, उसका इनको कोई हक नहीं था। तो अरविंद केजरीवाल एक्चुअल में अपने लक्ष्य हासिल करने के लिए देश विरोधी ताकतों से भी चंदा ले रहे थे, पैसे पकड़ रहे थे और छोटे मोटे पैसे नहीं पकड़ रहे थे, 133 करोड़ रुपया पकड़ रहे थे खालिस्तानियों से। और किन किन से इन्होंने पैसा पकड़ा होगा ये अपने आप में जांच का विषय है। लेकिन जो घटनाएं हैं वो ये बताने के लिए काफ़ी हैं कि अरविंद केजरीवाल एक्चुअल में किस दिशा में बढ़ रहे थे और इनका अंतिम लक्ष्य क्या था। इनका लक्ष्य कोई दिल्ली शहर के लोगों की सेवा करने का तो नहीं लगता है, जिसका ये ढोंग करते रहते हैं, ड्रामा करते रहते हैं। उनको तो ये मुफ्त का चुग्गा डाल करके बस ललचाए रखते हैं और अपना काम निकालते रहते हैं, यानी उनसे वोट हासिल करते रहते हैं। पिछले दस साल में मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने दिल्ली को पेरिस बनाने का, यमुना को बिल्कुल क्लीन बना करके बहुत सुंदर घाट बनाने का और पता नहीं क्या-क्या सपने दिखाए हैं। उनमें कोई एक काम आज तक पूरा किया हो तो वो अरविंद केजरीवाल या उनके प्रवक्ता बताएं। इसी तरीके से पंजाब के मुख्यमंत्री को देख लीजिए, जो या तो इनके कहने पर या इनके नक्शे कदम पर खुद ही चल पड़े हैं। अखबारों में दो दो पेज के विज्ञापन इनके हर चौथे पांचवें दिन आ जाते हैं। एक दिन का एक, एक विज्ञापन तो फुल पेज का किसी भी दिन छप जाता है और उसमें एक ही पेज पर जो है, एक ही विज्ञापन में मुख्यमंत्री के छः छः सात सात फोटो लगा दिए जाते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस के भी खिलाफ है। लेकिन ये लोग केवल और केवल विज्ञापन दे करके, यानी कामों का ढिंडोरा पीट करके ये साबित करना चाहते हैं कि जैसे ये स्वर्ग जो है वो पंजाब की ज़मीन पर उतार करके ले आए हैं और दिल्ली की ज़मीन पर भी उतार करके ले आए हैं, और इन्होंने तो ऐसे अभूतपूर्व काम कर दिए हैं जो आज से पहले किसी पंजाब सरकार ने नहीं किए, किसी दिल्ली सरकार ने नहीं किए। वैसे कर तो ये अभूतपूर्व ही रहे हैं, लेकिन जो कर रहे हैं उसके लिए इनको बहुत कड़ी और बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी।
अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।